लास्ट श्लोग बड़ा इंपोर्टेंट होता है जय पराजय लाब हानी और सुख दुख को समान समझ कर देखो यूध होगा तो जय या पराजय होगी जीत या हार होगी तो इसका मतलब लाब और नुकसान होगा लाब और नुकसान होगा तो सुख और दुख की अनुबूती होगी के नहीं जैसे लाब हुआ उसे सुख जैसे नुकसान हुआ उसे दुख यहां कहते है क्रिश्न इनसब को एक समान समझ कर उसके बाद यूध के लिए तयार हो जा कितनी बड़ी बात कह रहे हैं यहां पर क् वन अफ दे महत्व पूर्ण उबदेश के पाप और पुन्य की समीक्षा कर्म से नहीं होती तेरे भाव से होती है पाप और पुन्य का नेने तुम्हारे कर्मों से नहीं होगा यहां भगवान कृष्ण अरजन को कह रहे हैं जय पराजय सुख दुख लाभ हानी में तुझे संभाव रहे यानि सुख में सुख ना फील कर यानि उससे उपर की डैमेंशन पर और दुख में दुख ना फील कर उससे उपर संतोश की डैमेंशन में यदि तुम हो तो इसका मतलब है कि तुम्हें पाप नहीं लगा पाप क नेने करम से नहीं है पाप का नेने भाव से है तुम्हें लगेगा हमने तो बहुत बार सुना यह सा लेकिन फिर भी अब भगवत गीता के लेवल से पाप और पुन्य का नेने करम नहीं कर सकते तुम सोचो तुम रास्ते से गुजर रहे हो और कोई व्यक्ति गड़े में गिरा हुआ है अब उस गड़े में गिरे हुए आदमी को बचाना यह पाप है के पुन्य गड़े में गिरा हुआ पानी आदमी उसे बचाना क्या है पका बोलो कुछ तो बोलो या तो पाप बोल दो या पुन्य बोल दो पुन्य है वह इंसान कल उटता है उसके टेररिस्ट की पूरी अपनी लॉबी है और कल को उटके सौ लोगों को मार देता है अब तुम्हारा कर्म क्या हो गया तुमने ना बचाया होता तो सौ लोग बच जाते अब एक ही कर्म पाप और पुन्य कैसे हो सकता है तुमने अच्छे भाव से उसे बचाया बात खतम वहीं कि वहीं क्योंकि कर्म जो है ना वो छाप छोड़के जाता है कर्म छाप छोड़के जाता है पीछे पग छोड़के जाएगा पीछे रिफ्लेक्शन चोड़के जाएगा लेकिन भाव जो तुमने अभी किया वही तुम वर्ड वर हुआ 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 अगर उस हिटलर को सेकिंड वर्ड वर्ड से पंद्रा दिन पहले कोई आदमी मार डालता तो अच्छा करता के बुरा भाई तुमसे पूछ रही हूँ और जब मैं पूछू तो उसका जवाब देना तुमारा स्वधर्म है सेकिंड वर्ड वर्ड हिटलर भाई साब के कारण हुआ पंद्रा दिन पहले विश्व मायुद के पंद्रा दिन पहले कोई व्यक्ति हिटलर को मार देता अब नीश क्या होता अच्छा करता हो अब वो पंद्रा दिन पहले हिटलर को मारता है तो जर्मनी की जो कोट है वो उस को सजा देती के नहीं अच्छा करना हुश सजा दी बेखो अब कन्यवजन शुरू होगा उसने तो अच्छा किया न है उसने तो अच्छा किया था हिटलर को मार दिया करोणों लोगों को मरने से इस अमधल जो बड़ी इतनी बड़ी विद्वन्स कुआ इतना नुक्सान हुआ उन सब में से बचा लिया इस आदमी ने कितना अच्छा काम किया लेकिन फिर अब तुम उसका कोट सजा दे रही है तुम withdraw लेकिन अब भी तो तुमने बोला कि उसने अच्छा किया इसलिए नेने कभी इस आधार पर लिया ही नहीं जा सकता कि तुमने कर्म का किया क्योंकि तुम्हारा हर कर्म प्रती चायाएं छोड़ कर जाएगा जो तुम्हारे हाथ में नहीं है तुम्हारे हाथ में जब तुम कर्म करते हो उस समय का भाव है वो भाव स्वार्थ रहत होना चाहिए वह भाव अभिमान से मुक्त होना चाहिए उस भाव के अंदर फल अकांग्षा नहीं होनी चाहिए इतना ही तुम्हारे आत्मे है तुम बच्चा पैदा करते हो अब तुम्हारा वह बेटा बड़ा होके आइंस्टीन भी बन सकता है और उसामा भी बन सकता है हाँ के नहीं आइंस्टीन जैसा साइंटिस्ट भी बन सकता है और उसामा जैसा खुंखार आदमी भी बन सकता है तुमने कर्म किस भाव से किया न उसामा बन कर वो करोडों को मार रहा है लाखों को मार रहा है तबाही फैला रहा है वो कर रहा है या इंस्टीन बन कर जगत को नही नही खोश दे रहा है इस पर तुम्हारा अधिकार नहीं है तुमने बेटा पैदा कर दिया किस भाव से किया आगे जाके मेरे को बोलो बोलो यह तो परिचित बाते है सेवा करेगा सुख देगा बुढ़ापे की लाठी बनेगा लाठी कहां पढ़ती है तुम्हें भी पता है अब इस आकांग्शा से तुम करते हो ना इसलिए तकलीफ है तुमने बेटा पैदा किया उसको नीती के पाथ बताओ उसे धर्म के शिक्षा दो उसे भगवत गीता सुनाओ बस तुमारा काम खदम फिर स्वार्थ हो अभिमान हो मेरे जैसा बेटा किसी का नहीं या फिर फल आकांग्शा हो तो अब ये कर्म तुमारा बेकार हो गया कृष्ण या ये गोशना कर रहे है कि कर्म का संबंध तुमारे पाप और पुन्य का संबंध तुमारे कृत्य से तुमारे अक्शन से तुमारे कर्म से नहीं है पाप और पुन्य का संबंध खाली और खाली तुमारे भाव से है अद्वत बात है जैनों ने थोड़ी सुक्ष में बात की हमने वो भी अभी नौत अत्व में दिसकस की लेकिन फिर भी कोई बात नहीं आश्रव के खाते में डाल रहे है सब कुछ सब कुछ आश्रव चल रहे है हो क्या कह रहे है जै पराजे लाभ हानी सुख दुख को समान समझ कर उसके बाद समझ कर यानि अनुभव करके उसके बाद अब तु युद के लिए तयार हो जा कितनी सीधी सीधी आगना दे रहे है तु युद के लिए तयार हो जा लेकिन फिर भी भगवत गीता चलेगी क्योंकि अर्जुन को इतनी सिंपल बात भी समझ नहीं आ रही अर्जुन क्या बेवकूफ था तुम्हें क्या लगता है अर्जुन बेवकूफ होगा बड़ा टेलेंटीट था बड़ा इंटेलिजन था लेकिन अभी उस पर मोह का आवरन आया है जब तुम भी मोह में आ जाते हो ना तब यहीं काम होता है तुम्हारे साथ भी हाँ के नहीं जो इतनी obvious बात लग रही है अरे यहाँ पर तो भी कृष्णन ने बोल दिया अर्जुन तु यूद के लिए तयार हो जा तो अब तो उठ लेकिन अब भी भी नहीं मान रहा अर्जुन यह बता क्या रहा है कि जब इनसान पर मोह आ जाता है ना तब obvious सास्वा धर्म भी उसको पहचान में नहीं आता है कितना obvious तुम इतने लोगों के लिए कितना obvious है अर्जुन को यूद करना चाहिए है के नहीं लेकिन अर्जुन के लिए यह obvious नहीं है क्यों मोह का पर्दा आ गया है जब जब तुम्हारे जीवन में भी मोह का पर्दा आता है न कि अन्याय करने वाले तुम्हारे ही कुटुम्भी होंगे अन्याय करने वाले तुम्हारे कुटुम्भी तो तुम को गया हमारे कुटुम्भी को मेरे माबाप को मैं क्या बोलू उन्होंने अन्याय किया तो किया नहीं तुम्हारे बीतर शत्रिया है के नहीं है वो शत्रिया का करतव्य है अन्याय के खिलाफ लड़ना है अन्याय के खिलाफ नहीं पाप के खिलाफ लड़ना है पापी के खिलाफ नहीं यह तो हर दरम शिक्षा दे रहा है लेकिन जब तुम मोह में आ जाते हो ना तो पापी की तरफदारी करते हो और पाप के खिलाफ हो जाते हो यही अरजुन के साथ हो रहा है और यही तुम्हारे साथ हर समय होता है जब तक तुम आत्मग्यान में नहीं सरकते तब तक तुम्ह भी भी अपना सुवर धर्म ठीक से समझ ही नहीं आता या फिर तुम सच